पानी पूरी खाने से ही हुई है डॉक्टर्स का कहना है कि पानी पूरी गले में फस जाने से सांसनली चोक हो गई और मरीज की मौत हो गई इस बारे में जब हमने एनटी स्पेशलिस्ट से बात की तो उन्होंने इसके बारे में डिटेल जानकारी दी डॉक्टर राकेश कुमार ने कहते हैं कि ऐसा इसलिए हुआ होगा क्योंकि पानी पूरी गले में अटक गई होगी और उसका पानी पेट में जाने की जगे फेपड़ों में चला गया होगा जिसकी वज़े से मरीज को अटाइक आया होगा और उसकी मौत हो गई इसके साथ ही दूसरा कारण मरीज का गला खराब होना भी हो सकता है जिसकी वज़े खटा और स्पाइसी खाने पर गलासो पर सेन सटेव होकर चौक हो गया जिसे सांसनली भी चौक हो गई जो मौत का कारण बनी इनटी स्पेशलिस्ट डॉक्टर सिस ओधिया बताते हैं कि पानी पूरी खाते वक्त लोग बहुत बहुत जल्दी पानी पूरी खाते हैं जल्दी जल्दी पानी पूरी खत्म करने में उन्हें एक थ्रिल फील होता है ये थ्रिल उनके लिए जानलेवा साबित हो सकता है इसमें पानी पूरी गले में अटकने और उसका पानी पेट में जाने की जिगे फेपड़ों में जाने के चांजेस बढ़ जाते हैं तो मौत का क नली की ऊपर फ्लेप होता है जो खुलता और बंद होता रहता है अगर कभी ये फ्लेप खुला रह जाता है तो खाया जाने वाला खाना असांस नली में चला जाता है और नली चोक हो जाती है